Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, India और Maldives को लेकर बड़ी खबर निकल कर आ रही है। आज हम बात करेंगे एक और प्रॉब्लमेटिक पड़ोसी के बारे में और वो है Maldives. India और Maldives के बीच के रिश्तों में ना पिछले कुछ महीनों में काफ़ी तनाव आया है, बहुत ज़्यादा जो है दिक्कतें आई है। Maldives ने India Out Campaign को चलाया था, फिर हमारी Indian military बाहर निकाल दी, चाइना के साथ डिफेंस पैक्ट को साइन किया, टर्की के साथ मिलकर बायरक्टर टीबी टू ड्रोन को परचेज भी किया और इसके पीछे कारण है उनके President Muizzu. लेकिन अब लगता है कि हवा बदलने वाली है, दिशा बदलने वाली है, कुछ बदलाव आ रहा है। Muizzu आज India को आने वाले हैं। जी हाँ, बड़ी खबर है ये, आपको जल्दी Maldives के प्रेसिडेंट India में देखने को मिलेंगे। एक्चुअली जब मैं ये video रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो ये India को ऑलरेडी आ चुके होंगे। ये Prime Minister Narendra Modi के swearing-in ceremony में पार्टिसिपेट करेंगे। ये इनवाइट उनको कुछ दिन पहले भेजा गया था और परसों में ये कंफर्म हुआ है। Muizzu सैटरडे को India के लिए निकलेंगे। एक्चुअली जब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये अगेन आ चुके होंगे। और गाइस, ये इनकी पहली ट्रिप होगी जब ये India को एज अ प्रेसिडेंट के तौर पर विजिट करेंगे, जो दिखाता है कि Muizzu अपनी एंटी India पॉलिसी से दूरी बना रहे हैं। Muizzu ने सैटरडे को ट्विटर यानी एक्स पर एक स्टेटमेंट दिया था। उन्होंने PM Modi को उनकी इलेक्शन विक्ट्री पर मुबारकबाद दी। उन्होंने कहा कि मैं हमारे शेयर इंटरेस्ट को आगे बढ़ाने के लिए मिलकर काम करने के लिए एक्साइटेड हूँ, उन्होंने PM Modi से कहा था। ये स्टेटमेंट उनके पहले स्टैंड से बिल्कुल अलग थी गाइस, जमीन आसमान का फर्क था जब वो Indo-Maldives ties को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहे थे, यानी कि एक तरह से ना खराब करने की कोशिश कर रहे थे। और गाइस, सियासत बड़ी चिकनी चीज होती है, कभी भी ना फिसल जाती है, बात बदल जाती है। खैर, Muizzu ने अपनी प्रेसिडेंसी India को टारगेट करके ही जीता था। अगर आप अच्छे से करंट अफेयर्स को फॉलो करते तो ये आपको पता होनी चाहिए। एक तरह से उन्होंने Maldives में India Out Campaign का लहर चलाया था। उन्होंने मालदीवियन पब्लिक को बताया था कि India Maldives में अपना इन्फ्लुएंस डाल रहा है और इंडियन ट्रूप्स Maldives में स्टेशन है जो असल में इन्फ्लुएंस को मदद कर रही थी। ये Maldives के प्रेसिडेंट के हिसाब से था। बेसिकली देखो, इन्होंने एलिगेशन लगाया था India के ऊपर। Maldives में 90 Indian military personnels थे जो एक प्लेन और दो हेलीकॉप्टर्स को ऑपरेट कर रहे थे और मेंटेनेंस भी कर रहे थे, जो India ने रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन के लिए Maldives को डोनेट किया था, एक तरह से तोहफे के तौर पर दिया था। लेकिन Muizzu ने इसे कुछ और ही रंग में पेश किया है Maldives की जनता के सामने, एक तरह से नेगेटिवली दिखाया है, जैसे इंडियन ट्रूप्स वहां पर Maldives को कंट्रोल कर रही है। मालदीवियन पब्लिक ने Muizzu के क्लेम्स को ना सच में सच्ची मान लिया था और Muizzu ने India Out Campaign के दम पर अपनी प्रेसिडेंसी भी जीत ली थी। इसके, इसके बाद देखो, India और Maldives के रिश्तों में काफ़ी खराबी आई थी। Muizzu ने इंडियन सोल्जर्स को फाइनली निकाल दिया था। और दोस्तों, ईयर के स्टार्टिंग में एक और एक चीज़ हुई थी, जनवरी में एक डिप्लोमेटिक इशू भी हुआ था, जब तीन मालदीवियन मिनिस्टर ने Prime Minister Modi को सोशल मीडिया पर क्रिटिसाइज भी किया था लक्षद्वीप को लेकर। बाद में वो अलग बात है कि Maldives ने उन्हें सस्पेंड कर दिया था प्रेशर बढ़ने के कारण। लेकिन लेकिन दोस्तों इससे ना एक बैकलैश आया था पूरे Maldives पे और India में बायकॉट Maldives का campaign शुरू हो चुका था, जो Maldives के टूरिज्म सेक्टर को काफ़ी नुकसान में डाल दिया। शायद इसी वजह से भी Muizzu ने रीथिंक किया होगा, दोबारा बार बार सोचा होगा और लास्ट मंथ Maldives के टूरिज्म मिनिस्टर ने इंडियन टूरिस्ट से रिक्वेस्ट भी किया था कि वो Maldives को दोबारा वापस आ जाए, Maldives को एक फ्रेंड के तौर पर देखे। और दोस्तों इसकी और एक वजह यह है कि उन्होंने India से ना 50 मिलियन का एक्सटेंशन लोन भी मांगा है। लेकिन गाइस हमारा प्यारा India बहुत बड़ा दिलवाला निकला। India ने इंटरेस्ट फ्री डेट को Maldives के लिए अप्रूव कर दिया था, एक तरह से दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाया था। ये सिग्नल था कि India हिस्टोरिकल टाइज के लिए पुरानी बातों को भूलने के लिए रेडी है। Muizzu ने मोदी के इलेक्शन विक्ट्री पर congratulatory post भी किया था और इसके रिस्पांस में PM Modi ने जवाब भी दिया और कहा कि वो bilateral ties को स्ट्रेंथन करने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है Maldives के साथ। तो दोस्तों यहाँ पर ना India ने बहुत बड़ा डिसीजन लिया है कि वो Muizzu के गलतियों को माफ़ कर देंगे और इंपॉर्टेंट चीज़ों पर फोकस करेंगे। ये बहुत बड़ी बात है गाइस, ये हर कंट्री नहीं करती है। इस एक्सचेंज के बाद Muizzu को swearing-in ceremony के लिए इन्वाइट किया गया और उन्होंने एक्सेप्ट किया। शायद अब Muizzu को समझ आ चुका होगा कि ज़रूरत से ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट का कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा और ये एट the end Maldives को ही प्रॉब्लम में डालेगा। सियासत के अंदर ना कैंपेनिंग करना और गवर्निंग करना थोड़ा फ़र्क होता है। आप कैंपेनिंग करने के टाइम कुछ और ही रहते हैं, कुछ और पोजीशन संभालते हो, लेकिन गवर्निंग करने के टाइम आप एक स्टेट को रिप्रेजेंट करते हो, ये समझने वाली बात है। और जब इलेक्शन जीत जाते हैं ना तो कंट्री चलाना पड़ता है और उसके लिए पड़ोसी देश जैसे India की मदद चाहिए ही होती है। तो शायद Muizzu को अब ये बात समझ में आ चुकी होगी, लेकिन ये सिर्फ टाइज रीसेट करने के लिए नहीं हो सकती, कुछ और भी पर्सनल इंटरेस्ट भी हो सकते हैं। रिसेंटली Maldives ने India की इंडियन डेट रोल ओवर को याद किया था। Maldives चाहता है कि न्यू दिल्ली लोन को माफ़ कर दे जो India ने दिया था। अभी न्यू दिल्ली इसके बारे में विचार कर रहा है करना या नहीं करना, लेकिन जो भी रीज़न हो इस विजिट का, हम कह सकते हैं कि पूरे जो चीज़ें हैं ना वो एक सही दिशा में जा रही है, राइट डिसीजन में चल रही है, क्योंकि ऑफकोर्स Muizzu कभी भी बदल सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थी गाइस जो मैंने आप तक लाया है। इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.